हमारे पास यहाँ पर एक चार्ट है जिसमें हमने एक से लेकर सौ तक की सभी संख्याओं को बड़े ही अच्छे से, बड़े ही प्यारे तरीके से लिखा हुआ है। और आमतौर पर जब हमें एक से लेकर सौ तक की गिनती लिखनी होती है तो हम शायद ऐसे ही लिखते हैं। हम दस-दस के समूहों में अपने इन संख्याओं को बांट लेते हैं कि हमारा ये जो पहला रो है इसमें एक से लेकर दस तक की संख्याएं लिखी हमने, फिर दूसरी रो में ग्यारह से बीस तक की, और इसी तरीके से आगे बढ़ते हुए जो हमारी आखिरी रो है इसमें हमने इक्यानवे से लेकर सौ तक वाली संख्या लिख ली। तो मैं अब सोचना चाहती हूँ कि हमने इस तरीके से जो इन संख्याओं को लिखा है, क्या इन संख्याओं में किसी तरीके का पैटर्न दिख रहा है हमें? खास करके ये जो हमारे बैंगनी वाले जो कॉलम्स हैं, यहाँ पर इन्हें जो जिन्हें मैंने बैंगनी रंग में हाईलाइट किया हुआ है, इनमें क्या आपको कोई पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है? मैं चाहती हूँ आप इस वीडियो को पॉज करें और इस बारे में खुद से सोचें। तो हमारे ये जो बैंगनी वाले स्तंभ या कॉलम्स हैं, ये सभी इवन नंबर्स या फिर सम संख्याएं हैं। और जैसे ही हम इन बैंगनी कॉलम्स को देखते हैं, हम कुछ पैटर्न्स देखना शुरू कर देते हैं। जैसे कि हम देख सकते हैं कि इन बैंगनी स्तंभों में जो हमारे नंबर्स हैं, इनके इकाई स्थान वाले अंक, इनके वंस प्लेस के डिजिट क्या हैं। तो अगर हम इस वाले कॉलम को ले लें तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे इकाई स्थान के सभी अंक दो हैं, यहाँ पर हमारे इकाई स्थान के सभी अंक चार हैं। ठीक इसी तरीके से यहाँ पर सभी इकाई स्थान वाले अंक हमारे छः हैं, यहाँ पर हमारे इकाई स्थान वाले अंक आठ हैं, और इस वाले आखिरी कॉलम में हमारे सभी इकाई स्थान वाले अंक ये शून्य के बराबर है। मैं थोड़ा इधर से बनाती हूँ इसको, यानी कि हमारे जो सम संख्याएं होती हैं उनके जो इकाई स्थान वाले अंक होते हैं वो हमेशा दो, चार, छः, आठ या शून्य से अंत होते हैं। तो ये एक तरीके का पैटर्न हो गया। चलिए अब एक दूसरा उदाहरण करते हैं। तो फिर से हमारे पास यहाँ पर एक से लेकर सौ तक की संख्याएं हैं और फिर से हमें सोचना है कि यहाँ पर ये जो बैंगनी वाले कॉलम्स हैं इनमें क्या पैटर्न मिल रहा है हमें। और मैं चाहती हूँ कि आप इस वीडियो को फिर से यहाँ पॉज करें और इसके बारे में सोचें। तो आप यहाँ पे समझ पा रहे होंगे कि हमारे ये जो बैंगनी कॉलम्स हैं इनमें जो हमारी संख्याएं हैं ये सभी पाँच के गुणज या फिर पाँच के मल्टीपल्स हैं, जैसे कि पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस और ऐसे ही करके ये सारी बैंगनी वाली संख्याएं ये पाँच के गुणज हैं। तो ये बात आपको पहले से पता रही होगी, लेकिन इस तरीके से एक पैटर्न में देखने से ये बात ज़्यादा साफ हो रही है। और आप जब संख्याओं को इस तरीके से लिखा हुआ देखते हैं तो एक पैटर्न उभर कर आ रहा है आपके सामने और ये आपको समझने में मदद कर रहा है।
तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि जो पाँच के गुणज या फिर पाँच के मल्टीपल्स होते हैं, वो या तो हमेशा पाँच में ख़त्म होते हैं, उनके इकाई वाले स्थान का अंक या तो हमेशा पाँच होगा या फिर पाँच के सभी गुणज शून्य से ख़त्म होंगे। इनके जो इकाई स्थान वाले अंक हैं वो हमेशा शून्य या फिर पाँच होंगे। चलिए एक और ऐसा ही उदाहरण कर लेते हैं पैटर्न्स को समझने के लिए। तो यहाँ पर फिर से मैंने कुछ संख्याएं लिखी हुई हैं और ये बैंगनी रंग में मैंने कुछ चीज़ों को हाईलाइट किया हुआ है। अब मैं चाहती हूँ कि आप फिर से इस वीडियो को पॉज करें और इस पैटर्न के बारे में खुद से सोचें। तो अब जो हमें पैटर्न मिल रहा है यहाँ पे, ये हमारे पिछले दो पैटर्नों से काफ़ी अलग है। वहाँ पर हमने अपने कॉलम्स को सीधा-सीधा से बैंगनी रंग में रंगा हुआ था, लेकिन यहाँ तो पहले हम एक को रंग रहे हैं, फिर हम दस को रंग रहे हैं, फिर हमारा ये जो विकर्ण है, ये जो डायगोनल है, इसकी सभी संख्याओं को हम बैंगनी रंग रहे हैं, फिर सौ को। आखिर चल क्या रहा है? तो हमें बस इतना सोचना है कि एक संख्या से दूसरी संख्या तक पहुंचने के लिए हमें क्या करना होगा। तो हम देख सकते हैं कि एक से दस तक पहुंचने के लिए हमें नौ जोड़ना होगा। तो एक से दस तक पहुंचने के लिए हम नौ जोड़ रहे हैं, फिर दस से उन्नीस तक पहुंचने के लिए हम वापस से नौ जोड़ रहे हैं। यानी कि हर एक यहाँ पर बैंगनी रंग वाले टाइल तक पहुंचने के लिए हम दरअसल नौ जोड़ रहे हैं अपनी पुरानी संख्या में। तो उन्नीस में नौ जोड़ने पे हमें अट्ठाईस मिलता है, अट्ठाईस में नौ जोड़ने पे हमें सैंतीस मिलता है। इसी तरीके से हम पहुंच जाते हैं इक्यानवे पे और इक्यानवे में नौ जोड़ने पे हमें मिलता है एक सौ। और यहाँ पर हमने क्योंकि एक से शुरुआत की है इसलिए हमें नौ के गुणज नहीं मिल रहे हैं। अगर हम शून्य से शुरुआत करते तो हमें नौ के सभी गुणज मिलते, तो हमें कुछ इस तरह से संख्याएं मिलती नौ, अट्ठारह, सत्ताईस, छत्तीस, जो कि नौ के मल्टीपल्स या नौ के गुणज होते। तो एक तरीका यहाँ इस पैटर्न को सोचने का ये भी है कि हम सभी नौ के गुणजों को ले रहे हैं और उसमें एक और जोड़ दे रहे हैं। जैसे दस हमें मिलता है अगर हम नौ में एक जोड़ देते हैं, उन्नीस हमें मिलता है अगर हम अट्ठारह में एक जोड़ दें। यानी कि ये जो सभी संख्याएं हैं ये नौ के गुणज प्लस एक के बराबर हैं। और आप एक और पैटर्न इसमें ये देख सकते हैं कि ये जो हमारी ये जो डायगोनल या विकर्ण में जो संख्याएं हैं, ये छोट, इनके जो इकाई स्थान वाले अंक हैं ये किस तरह से एक एक करके कम हो रहे हैं। यहाँ पर अगर हम नौ से शुरू करें तो नौ के बाद आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक और फिर एक से जो सबसे छोटी संख्या है वो वापस ऊपर चली जा रही है शून्य, और क्योंकि शून्य सबसे छोटी संख्या है तो हम वापस सबसे बड़े से शुरू कर दे रहे हैं नौ से। तो ये एक तरीके का पैटर्न हो गया। तो बात बस इतनी सी है कि आप संख्याओं में कई तरीके से कई सारे पैटर्न ढूंढ सकते हैं। तो यहाँ पर आप चाहें तो इस वीडियो को पॉज कर सकते हैं और खुद से इन संख्याओं में एक पैटर्न ढूंढने की कोशिश कर सकते हैं।